सब्सक्राम 6 नमबर लिखा है बहुत बड़ा 7983 645273 अब आपने ये नमबर देखा अब आप सोचते हो याज़े किस से डिवाइड किस से होगा आप इसको सोचते हो याज़े डिवाइड किस से होगा आपको कभी-कभी दिक्कत आती है ऐसी है तो मैं आपको आज यह बताऊंगा कि आप किसी भी नमबर को देख के 5 टेकन के अंदर यह डिसाइड जरूरो कर लो कि यह किस से डिवाइड होगा 2 से डिवाइड होगा 3 से डिवाइड होगा 4 से 5 से 6 से 7 से 8 से 9 से 11 से ठीक है मैं आपको divisibility rule बताऊंगा इन साहे नमबर होगा ठीक है तो टाइम बेस नहीं करते हैं मैं आपको बता हैं मैं कैसे आपको चीज़ बता रहा हूं यह तो शुरू करता हैं तो सबसे पहले आपको डिविजिबिल्टी रूल वन का तो पता ही होगा कि एवरी नंबर इस डिविजिबल बाई वन ठीक है इसमें तो कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं यह तो भहुती कॉमन सी बात है हर नंबर वन से डिविजिबल ठीक अच्छी बात है अब मैं टू से बात करोँ अगर माने टू से बात करी मैंने कहा कि कोई भी नंबर है इनीन अन्बर को होज ही इउनिट डिजिट होज unit digit जो है आपकी is divisible by 2 is उस नंबर की अगर unit digit दो से divisible है तो आप लिखोगे then that number is divisible by 2 ठीक अगर किसी भी नंबर की unit digit जो है वो 2 से divisible है तो वो पूरा number 2 से divisible होगा और इसको कहने का एक और तरीका है ठीक अगर कोई भी number even हुआ तो वो 2 से divisible होगा कोई भी number even हुआ even number कैसे होता है कोई भी number के आखरी में 24680 अगर है तो फिर वो 2 से divisible होगा तो वो even होएगा ठीक है इस तरीके से होता है कोई भी number जैसे मान लिया 17394746872 यह दो 2 लग दो यहाँ पर 2 नहीं लिखना तो यहाँ पर 4 लग दो 4 नहीं लिखना 6 लग दो 6 नहीं लिखना 8 लग दो 8 नहीं लखना 0 लिख दो यह सारे नंबर से डिवई उएंगे धियर पट इन тех लावार कोछ और आता है न वो से डिवाइड नहीं होगा क्यों क्योंकि वो युनित डि est अगर तू से डिवाइड नहीं होँ रही है तो नंबर तू से डिवाइड हो जाएगा तो यह आपकी यॢय डिवर इन نुद ये 2 से डिवाइड हो रही है तो आपको number 2 से डिवाइड होगा अब आगे बात करते हैं अब आपसे मैं बोल रहा हूँ कि आप आप में को बता कि थीन का divisibility rule क्या होता है कर देलेबिल्टी रोल होता है वो ये कहता है कि अगर कोई नंबर है इसको कर He Ti सब्सक्राइब मैं विल्दा और से शैवन और में लेलिया नायन नाय और मैंने लेलिया 111 इतना बड़ा नंबर है तिक अब आप करने से पहले मैं आपसे कहूं कि आप एक बार क्या करो आपको बस यह देखना है कि यह सम आ रहे है ना उन नमरों का वह अगर तीन से डिवेजिबल है तो यह तो है आगर वो तीन से डिवेजिबल होगा बैग्राम की नाईस को आप फ़ड़ा इइगनोर करें अगर आपको आ रहे है तो तो यह जो नमर है यह क्या हो जाएगा यह डिवेजिबल हो जायागा किस से तीन से अब डिवाइड करके देख लो उसके लिए 3 वणज़ 3, 2 बचे 38, 24, 1 बचे 3, 15, 3 एकम 3, बचेगा 1, 3 12, बचेगा 2, 38, 14, 3 दूने 6, 3 दूने 6, 3 दूने 6, बचेगा 1, 3 पंजे 15, 2 बचे 39, 27, 3 त्रगनो, 3 त्रगनो, 3 त्रगनो, 2 बचे 3, 27, 21 हो गए तो यह होता है तीन के डिविजिबिल्टी रूल ठीक है अब एक सेकंड रोको जड़ा मैं इसको थोड़ा सा अलग करते हूं आपको जड़ा अलग दिखाई दिए अधरवाइस चार में मिक्स हो जाएगा ठीक है चलो चार की बात करता है चार की डिविजिबिल्टी क्या कहती है चार की डिविजिबिल्टी कहती है कि जैसे इसमें आपने सबकर समखिया चार की डिविजिबिल्टी कहती है अगर कोई भी आपको कितना भी बड़ा नमबर हो अगर उसकी आखरी की दो डिजिट मतलब यूनिट डिजिट और टैंस ड फ्जट कोई सी है काई यह निए तो ये नंबर अगर 4 से डिवाइट हो रहे हैं तो वो पूरा नंबर तो पूरा नंबर चाहए होगा ही होगा है अब यता आफरी की द्मडल नाई थ्री टी, थ्री, फोर्जल Для क्रों संगे लिया है तो इतनक नंबर और गौने करने अफर है अग्रे заг를ख हो रहे हैं चाहरे लाए bedroom लिह 8to मुझे इतना बड़ा नंबर सिर्फ शौट ओके कहां पोंच गया आखरी के दो पर इस अमझेर आप मेरी इतना बड़ा नंबर शौट ओके कहां पहुँच गया आखरी के दो डिजिट्स पर तो यह हो गई आपकी चार की डिविदिविल्टी रूल कोई भी एक्जाम्पिर लेना कोई भी एक्जाम्पिर लेना आप उसको सॉल्व करके देखना अगर आपका वो होता है तो आपको समझ में आ जाया क्या से हो रहा है चलो आ इनिट डिजिट अगर आपकी जीरो है या फाइव है इनिट डिजिट या तो आपकी जीरो है या तो आपकी फाइव है तो वो नंबर फाइव से डिविदिवल होगा ठीक है बहुत सिंपल है अब सिक्स की बात करते हैं सिक्स का यह होता है सिंपल सी बात कि अगर कोई जो divisible है sorry any number which is divisible by 2 and 3 both तो वो number जो होगा आपका 6 से divisible होगा ठीक है कोई भी number आप ले लो अगर वो 2 से भी divisible है और 3 से भी divisible है तो वो 6 से divisible होगा 7 से 7 का थोड़ा complicated है मैं आपको 7 का आज बताता हूँ और मैं इसको याद करने का आपको suggest भी नहीं करता हूँ ठीक है बड़ मैं आपको बताऊँगा जरूर अब 8 की बात करें 8 की बात अगर आप करोगे 8 क्या कहता है कि कोई भी number है कोई भी number कोई भी number है बड़ उसकी जो आखरी की 3 digits है अगर ये 8 से divisible है तो वो number 8 से divisible होगा तो अब मैं आपको कुछ observation बताना चाहता हूँ यहां के जो observation है 2 में 4 में और 8 में 2 की divisibility कहती है कि अगर unit digit जो है unit digit वो 2 से divisible होने चाहिए तो पूरा number 2 से divisible 4 कहता है कि अगर आपके unit digit और 10th digit आखरी के 2 number अगर 4 से divisible है तो पूरा number divisible होगा 8 कहता है कि अगर आपके आखरी के 3 number 8 से divisible है तो वो divisible होगा 8 से पूरा number ठीक है यह आपका अनल से समझ में आई होगी I hope अब आगे बरता है अब 8 के बाद आपका number कौन साथ है 9 ठीक है 9 आता है 9 की बात करूँ अगर मैं तो आपको यह चीज़ बच्पर में खुब सिखाई गई है आप लोग यह चीज़ करते भी बहुत होगे कि 9 के टेबल पढ़ते होगे और जो 9 के डिजिट साथ है उनका आप सम करते थे आपको 9 मिलता था बार बार तो वही इसकी डिविदिबल्टी है इसकी डिविदिबल्टी यही होती है कि जो भी नंबर आपको दिया जाए कोई भी नंबर आपको दिया गया आप इन सब की डिजिट को सम करो ठीक है सब की डिजिट को आप सम करो और अगर वो जो सम है वो 9 आ जाए या 9 का multiple आ जाए 9 और multiple of 9 आप बात समझे रहो मेरी multiple of 9 ठीक है या तो 9 आ जाए या तो multiple of 9 आ जाए तो वो number आपका 9 से divisible होगा ठीक है आप example के लिए कुछ भी ले सकते हो 7 2 3 6 5 4 0 9 8 1 ठीक है 0 9 8 1 ये कोई number है ठीक है अब आपने चेक किया तो देखो 7 2 9 3 12 6 18 5 23 4 27 9 36 8 44 1 45 तो 45 आपने चेक किया हाँ है 45 तो 9 से होता है 95 कि 45 तो ये number भी 9 से divisible होगा ठीक है 9 8 7 2 9 4 होजा 36 9 6 ये 54 9 9 9 ये 81 सिंपल सी बात है ठीक है ये 9 का हो गया 10 का तो मेरे साथ तो मुझे आपको बताने दरुवत हैं थी ठीक है 10 का तो मुझे मेरे साथ साथ आपको पताने दरुवत हैं नहीं जिस भी number के आखरी में 0 आएगा वह 10 से divisible होगा ठीक है अब बात आती है 11 की 11 का सीरह सीधक पंड़ा है कि आप जो number दिया गया है उस number को देखो आप कोई भी number है उस number को आप देखो उसमें सबसे पहले आप numbering कर दो numbering कर दो 1,2,3,4,5,6,7 ठीक है 1,2,3,4,5,6,7 नमबर करती है आपने आपको बस यह देखना है कि 1 वाली डिजिट पर जो number है और डिजिट पर मतलब और डिजिट पर जो जो number है उनको आपने circle बना दिया अभी देखो मैं कहना क्या चाह रहा हूं और डिजिट पर जो number है आपने उ इसको square बना दिया ठीक है जो odd digits पर है आपने odd digits वालों को circle और even digits वालों को square बना दिया आपने अब आपको क्या करना है आपको बस यह करना है कि odd digits पर जिटते भी number है और डिजिट पर जिटते भी number है उनको sum कर दो sum of odd digits ठीक है sum of odd digits उसमें से minus कर दो आप sum of even digits ठीक है आप ज इवन गठा रहे हो, अब सम उफ इवन मैंसे भी सम उफ ओड माइनस कर सकते हो, ठीक है, अगर ये माइनस करके आपका 11 आ जाए, या 0 आ जाए, या 11 का कोई मल्टिपल आ जाए, 11 का क्या आ जाए, मल्टिपल, ठीक है, तो वो नमबर आपका क्या होगा, 11 से डिविसिबल होगा, ठीक है, अब जैसे 11 का स्कार क्या होता है, 1, 2, 1, तो देखो, और डिजिट्स पर क्या है, 1 और 3 पर क्या है, 1, 1, तो 2 हो गया, इवन पर क्या है, 2 है, तो मैनस 2, 0, तो डिविसिबल है, अब अब एक नमबर होता है 14641 इसमें क्या करो और पे देखो आप 1 प्लस 6 प्लस 1 8 हो जाएगा इवन पे क्या है 4 और 4 8 जीरो आगया तब भी डिविजिबल है अगर कोई भी नमबर के बीच अगर कोई भी नमबर आप लेते हो मैं आपको बता तो कोई भी नमबर आपने लिया 308 लो आप 308 लिया आपने 308 लिया आपने ठीक है मैं इसकी बात कर रहा हूं 308 की तो और अगर 11 आता है या 11 का मैल्टेपिल आता है या 0 आता है ठीक है तो वह 11 से डिविजिबल होगा तो 308 को डिवाइड करके देखो 11 तू या 22 8 88 हो गया 1188 तो 28 टाइम्स गया तो यह 11 का डिविजिबिल्टी रूल हो गया तो आज की क्लास के लिए इतना ही रखता है ठीक है यह आपका डिविजिबिल्टी रूल था पूरा ठीक है अब अगले सेशन में हम कुछ नयाता दग उठाएंगे